Hello children, welcome to my channel. आज हम subject, predicate और object क्या है ये पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। पहले देखते हैं सेंटेंस क्या है। Sentences are made up words. Sentence किससे बनते हैं? वर्ड से। एक एक वर्ड को जोड़ के हम सेंटेंस बनाते हैं। When words are set in proper order they make sentences. जब वर्ड को हम प्रॉपर ऑर्डर में सेट करते हैं तब सेंटेंस बनते हैं। ऐसे ही वर्ड को जोड़ देने से सेंटेंस नहीं बनेगा, उसका मीनिंग होना पड़ता है, ठीक है। जैसे Ram is a good boy, Ram एक अच्छा लड़का है। हम इसको प्रॉपर ऑर्डर में सेट कर रहे हैं इसलिए ये एक सेंटेंस है। अगर राम, बॉय, गुड ऐसे करेंगे तो ये सेंटेंस नहीं होगा, ठीक है। तो subject, predicate और object क्या है, चलो पढ़ते हैं। Subject क्या है? The subject of a sentence is the noun और pronoun that does the action. Subject क्या है? एक सेंटेंस में जो नाउन और प्रोनाउन है जो करता है, एक्शन कर रहा है, उसको क्या बोलते हैं? Subject. और predicate क्या है? A predicate is the part of a sentence और clause that tells what the subject is doing और what the subject is. Predicate क्या है? सेंटेंस का वो पार्ट है जो subject क्या कर रहा है वो बोलते हैं। Subject क्या है और क्या कर रहे हैं उसके बारे में जो बोलते हैं वो है predicate. मतलब subject के बाद जो बसा कुचा हिस्सा होते हैं उसको क्या बोलते हैं? Predicate. और object क्या है? The object of a sentence is the person और thing that receives the action of the verb. Object क्या है? सेंटेंस का वो पर्सन और थिंग है, वो व्यक्ति और चीज़ है जो एक्शन को रिसीव करता है। Subject जो एक्शन कर रहा है वो किसके लिए कर रहा है और क्या कर रहा है, ये जो बोलते हैं वो क्या है? Object. Object क्या है? Predicate का एक हिस्सा है, ठीक है। तो चलो कुछ एग्जाम्पल लेके देखते हैं। एग्जाम्पल क्या है? The cat chase the rat. Her sentence में दो पार्ट होते हैं, पहला और दूसरा, एक subject और एक predicate, ठीक है। यहाँ पे दो दो पार्ट है, देखो the cat chased the rat. यहाँ पे subject कौन सा है? यहाँ पे हम किसके बारे में बोल रहे हैं? कैट के बारे में। तो यहाँ पे subject कौन सा होगा? The cat. और बाकी का जो बचा कुचा हिस्सा है वो क्या है? Predicate. चेस the rat, ये क्या होगा? Predicate. और कैट किसके पीछे भाग रहा है? रैट के पीछे।
तो रैट क्या होगा? Object. ठीक है, subject क्या है? सेंटेंस में हम जिसके बारे में बात करते हैं वो है subject. और predicate जो बसा कुचा हिस्सा है, subject क्या है, कहाँ है, कौन है, ये जो बताते हैं वो है predicate. और object क्या है? Object है predicate का ही हिस्सा है। Subject जो एक्शन करता है वो जिसके ऊपर करता है वो क्या है? Object. ठीक है, हम सेंटेंस में subject, predicate और object कैसे निकालेंगे? Subject कैसे निकालेंगे? वो और what question करके, क्या है और कौन है। यहाँ पे क्या है? The cat chase the rat. Who chase the rat? The cat. तो यहाँ पे the cat होगा subject और बचा बाकी का जो हिस्सा है वो होगा predicate. और किसके पीछे भाग रहा है? रैट के पीछे। तो रैट होगा यहाँ पे object. ठीक है, तो चलो कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं। The train was late by two hours. Train दो घंटे लेट थे। कौन लेट थे? ट्रेन। The train. यहाँ पे subject होगा the train was late by two hours, ये होगा predicate. और कितने वक्त लेट थे? टू आवर्स, ये होगा object. ठीक है, नेक्स्ट है my father runs a bakery. मेरे पिताजी एक बेकरी चलाता है। कौन बेकरी चलाता है? My father. तो यहाँ पे my father होगा subject. रन्स ए बेकरी ये होगा predicate. क्या चलाता है? बेकरी चलाता है। My father क्या चलाता है? बेकरी। तो यहाँ पे बेकरी क्या होगा? Object. नेक्स्ट है the children laughed at the poor man. बच्चे ने गरीब आदमी पे हंसा था। कौन हंस रहा था? चिल्ड्रन, द चिल्ड्रन. तो यहाँ पे द चिल्ड्रन होगा subject. Laughed at the poor man ये होगा predicate. चिल्ड्रन किसको हंस रहा था? पुअर मैन को। तो यहाँ पे पुअर मैन कौन होगा? Object. ठीक है, नेक्स्ट है डॉग्स बार्क एट नाइट. कुत्ता रात को भौंकता है। कौन भौंकता है? डॉग्स। डॉग्स होगा subject. बार्क एट नाइट ये होगा predicate. कब भौंकता है? रात को, नाइट को। तो नाइट होगा object. नेक्स्ट है the teacher taught us a new lesson. Teacher ने हमको एक नया लेसन पढ़ाया। किसने पढ़ाया? टीचर ने, द टीचर. तो यहाँ पे subject है द टीचर और जो बचा कुचा हिस्सा है वो होगा predicate. Taught us a new lesson ये होगा predicate. टीचर ने हमको क्या पढ़ाया? न्यू लेसन पढ़ाया। तो न्यू लेसन होगा object. ठीक है, तो समझ में आया आज हमने क्या पढ़ा? Subject, predicate और object. तो subject क्या है? सेंटेंस में हम जिसके बारे में बोलते हैं। और predicate क्या है?
Subject क्या है, क्या कर रहा है, कौन है, ये जो एक्सप्लेन करता है वो क्या है? Predicate. और object क्या है? Subject जो एक्शन करता है, जिसके ऊपर करता है, वो है object. ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। Till we meet next, take care, bye bye.